भगवान शंकर स्वयम परिक्षा लेने गए सती जी भी स्वयम परिक्षा लेने गई थी भगवान की तो संकर जी भी परिक्षा लेने गए ब्रमचारी के वेश में गुफा के द्वार पर पहुंचे सवेरे सवेरे का समय तो पारवती जी गुफा के भीतर और उनकी सोलह सक्खियां बाहर इन सोलह सक्खियों ने कहा कि बाबा कैसे ब्रमचारी बाबा कैसे बस दर्शन करना चाहता हूँ माराज क्या दर्शन करोगे तफस्या में अस्थी मात्र होए रहे रहे उशरीरा तब तो और अच्छा है आनंद पूर्वक दर्शन करोगे ठीक है माराज लेकिन वे तो सूरिय दर्शन के लिए निकलती है सूरियास्त के समय निकलती है तब ही दर्शन कर लेगे ठीक है संकर जी रुख गए सक्या प्रतिक्षा करने के लिए वचन दे चुकी शाम को निकलेंगी तब दर्शन करना ब्रमचारी रुके रहे थोड़ी देर में बोले ये सरोवर में पुष्प बड़े सुन्दर है कमल के पुष्प तोड़ने है हाँ हमाराज तोड़ो कौन मना करता है ब्रमचारी ने जल में पुष्प तोड़ा दूसरे के लिए हाथ बड़ाया तीसरे में डूबने लगे अरे मुझे तेरना नहीं आता मैं तो डूब रहा हूँ कोई बचाओ कोई बचाओ तो सक्या दोड़ी नहीं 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 तुम लोग मेरा इस परश मत करना मेरा ब्रमचारी नश्ट हो जाएगा मुझे मर जाने दो अब तो देवियों ने देखा ब्रमचारी प्राण दे रहा है तो निश्य लख ब्रमचारी का सक्या गई ही यहार स्री गिरिया की गुफा पर देने लगी पुपा सरुबर में कमल के पुष्व लेने गया एक ब्रमचारी डूब रहा है आप जल्दी चलो पार्वती जी बाहर निकली मैंने तुम्हें तेहरना सिखाया है हाम हाँ पर ब्रमचारी कहता है कि नहीं नहीं देबाम हाथ की टेक करो मत अपमान एक ब्रमचारी अच्छा मैं जाते हूँ पार्वती जी गई बाया हाथ आगे बढ़ाया संकर जी ने कहा कि डूब जाने तो बाया हाथ आगे मत बढ़ाओ दाया क्यों नहीं बढ़ाते पार्वती जी ने कहा कि दाया हाथ तो मैं अपने पती के निमित अर्फित कर चुकी हूँ संकर जी ने कहा तो जाओ स्वार्थ देखो मुझे मरने दो जाओ अब पारवती जी ने सुचा कि मैं करूं क्या अंत में निश्य किया भगवान शंकर परमार्थ के लिए गंगा जी को सीर पर रखते हैं परमार्थ के लिए सर्पों को गले का आभुशन बना की रखते हैं और मैं स्वार्थ में इतनी अंधी हो जाओ निश्य कर लिया लो ब्रमचारी हाथ बढ़ाओ दाया हाथ आगे बढ़ाया ब्रमचारी ने हाथ पकड़ लिया बाहर निकाल लाई सक्खियों से कहा चिता बनाओ मैं जल कर भस्म होँगे अब सक्खियां बहुत दुखी भस्म ना हो मा अब संकर जी देख रहे सक्खियां आसू बहार रही है एक-एक लकड़ी लगा रही है चिता बना रही संकर जी ने कहा कि देवी ऐसा कहे को कर रही हो अगले जनम में भी कुछ ऐसी घटना घट गई तब पारवती जी ने कहा कि फिर उस ब्रमचारी को बचाऊंगी और अपने प्राण दोंगी उससे अगले जनम में वैसा ही करोंगी कब तक जनम कोटी लगे रगर हमारी एक करोड जनम तक मेरा यह निश्य है संकर जी ने कहा ठीक है अब अगनिदान का समय सन निकट आया आयो समय बिनीत जब अगनिदान को सन निकट तब ब्रह्मचारी के भेश में भए भूत भावन प्रकट संकर भगवान प्रकट हो गए पार्वती जी ने देखा चरणों में सिर रख दिया भगवान शिव को देखकर आनंदित हो गई पार्वती जी शिव जी ने मुस्कुरा कर कहा पानी ग्रहन तो पानी में हो गया पानी ग्रहन तो पानी में हो गया रही भी धी वह भी समय आने पर पूरी हो जाएगे संकर जी ने स्वयम परिक्षा लेकर आस्वस्त किया माता पार्वती जी को और शिव जी अपने इस्थान पर आ गए उसी समय तार का सुर एक बिकट राक्षश उपन्न हुआ उसने ब्रह्मा जी से वर्दान मांगा कि शिव जी बिवाह करें बिवाह के बाद शिव जी के जिस पुत्र का जन्म हो उसके द्वारा मेरी मरत्य हो और भगवान शंकर की क्या दशा जब से सती जी की परिक्षा ली सब्तरिशियों की द्वारा और स्वयम अपने द्वारा भी तब से शिव जी आनंद में रहने लिगे भय मगन शिव सुनत सनेहा हरस सब्तरिशी गवने गेहा अब संकर जी पारवा सती जी का चिंतन करें लेकिन यहां एक बहुत सुन्दर बाद है भगवान शिव राम जी का चिंतन करतें अच्छा देखो एक अद्वुत बाद है सुजान शब्दाया है मन थिर करि तब संभ सुजाना लगे करन रघुनायक द्याना और पहले भी जबते सती जाय तनुत्यागा तबते शियुमन भयव विरागा जदपी अकाम तदपी भगवाना भगत विरह दुख दुखित सुजाना सुजान तब भी है और सुजान अब भी है तो सुजान का काम क्या है जधास वंजन अंजिद्रग साधक सिद्ध सुजान कौतक देखत शैलबन भूतल भूर निधान सुजान वह है जो सर्वत्र सर्वकाल में परमात्मा का इसमरन करे वही सुजान है दुख आया तो दुख मिटाने वाले परमात्मा की याद की और अब सुख आया तो सुख देने वाले परमात्मा की याद की दुख मिटाने वाले भी वही है और सुख देने वाले भी वही है जपही सदा रगुना यक नामा तब और अब लगे करन रगुना यक ध्याना ध्यान किया तो राम जी का ध्यान करने से समाध ही लग गई संकर जी समाध हिस्त हो कर बैठ गए अवतार का सुर के जो मन में आई सुकर है पहले तो समाध ही खुले समाध ही खुले फिर बिवाह के लिए तैयारी हो बिवाह के लिए तैयारी हो तब बिवाह हो और जब विवा हो तब पुत्र का जन्म हो, जब पुत्र का जन्म हो तब मैं मरूं, उसने ऐसी यूजना बना रखी, को उसका मरन ही न हो, तब देवराज इंद्र ने सोचा कि यह तो बहुत उत्पात कर रहा है, तब देवराज इंद्र ने सब समाज बुलाया, तार का सुरु से कैसे बचा जाए, सबने सलाय दी पर्थ वहु काम जाए शिव पाहिं, पर्थ वहु काम जाए शिव पाहिं, काम को बेजो, जो करे छोब संकर मन माही, संकर जी समाधिस्ट बैठे हैं, उनकी समाधि में जो छोब उत्पन करे इस काम को बेजो, देवराज इंद्र ने काम देव से का काम देव ने का हमें कोई काम देव हम तो काम देव हैं कोई काम देवराज इंद्र ने का मित्र इसलिये तो बुलाया है समाधी भंग करने किसकी काम देव ने पूछा किसकी समाधी भंग करने देवराज इंद्र ने कहा भगवान शंकर की भगवान शिव का नाम सुना तो काफ गया का संकर जी की समाधी हे भगवान संकर जी की समाधी अब बहुत हैरान देवराज इंद्र ने कहा कि मित्र मैं तुम्हें जाते हुए देखना चाहता हूँ काम देवन का ठीक है जाते हुए देख लूगे लोटकर आते हुए नहीं देख पाओंगे मैं चला तो जाओंगा लेकिन समझ लो ठीक है काम देव गया अपना प्रभाव फैलाया सारे संसार में संकर जी की समाधित नष्ट करनी थी पर सारे संसार को परेसान कर दिया कोई धैर्य धारन न करे महराज इस काम ने ऐसा उत्पात किया सब के मन मन सिझ हरे सब के मन मन सिझ ने हरर कर लिये अब शी तुलसीदास जी ने यह लिख तो दिया अब परेसान कि यह लिख दिया सब के मन मन से जहरे अब हनुमान जी महाराज अब मैं क्या करो सब के मन मन से जहरे अब इसको तो मिटाया नहीं जा सकता तो तुलसीदास जी चुप चाप बैठे हनुमान जी से प्रार्थना करें महाराज आप आप बताओ तो शी हनुमान जी प्रकट हुए हनुमान जी ने प्रकट होकर का आगे लिख दो जे राखे रगुवीर ते उबरे तेही कालवा हूँ जिनको राम जी ने रख लिया राम जी ने जिन को बचा लिया वे काम के कुप प्रभाव से बच गए जे राखे रगवीर ते उबरे ते ही कालमा अजब ऐसी प्रार्थना हुई लता निहारे लबही तरू साखा लताएं ब्रक्षों के लिए जुग गए ब्रक्ष लताओं का इस परश करने लगे संगम करही तलाव तलाई यहां सी दसा जड़न के वरनी को कही सकही सचेतन करनी जे राखे रगवीर ते उबरे ते ही कालमा काम ने अपना ऐसा प्रभाव फेलाया सर्वत्र भगवान ने जिने बचा लिया वो बच गए अब काम ने भगवान शंकर पर प्रहार करना चाहा सिवहीं बिलो की ससंके उमारू अब काम को बड़ा डर लगा लेकिन सोचा जो होगा सो देखा जाएगा काम तो करते ही हैं तरुपल्लव महरहा लुकाई करई विचार कनों का भाई आम के पत्तों की ओट से संकर जी के हिरदय पर चोट की काम ने छाडे विसम विसिख उरलागे छूटी समाधि संभु तब जागे भायों इश मन चौब जिसे की भायों इश मन चौब जिसे की दीनों लोग कमपा एमान हो गए जिसमें भगवान शंकर ने सौरो फलो मदन बिलो का अच्छा काम ने भी संकरजी पर चोट की पर आम के पत्ते की ओट से इसका आर्थ यह है काम जब भी चोट करता है किसी ना किसी की ओट से करता है और काम जिसकी ओट से चोट करता है वह आम ही होता है कोई खास नहीं होता है आम है लेकिन आम भी खास लगने लगता है किस के कारण काम के कारण काम के कारण आम भी खास लगने लगता है पर भगवान शंकर और हम लोगों में एक अंतर है हमारी नीद लग जाती है आँख बंद होने लगती है काम का बान लगने से पर संकर जी की आँख खुल गई काम का बान लगा तो आँख खुल गई जो जिसे काम सुला दे उसका नाम जीव है और जिसको काम जगा दे उसका नाम शिव है संकर जी ने चारों तरफ देखा मेरे मन में छोब और जिब चारों तरफ देखा तो सौरव पलनव मदन भिलोका काम को देख लिया भयव को बड़ा करोध आया अजर करोध आया तो कम पे उत्रई लोका तब सिव तीशर नयन युगा रा भगवान शंकर ने तीसरा नेत्र कोल दिया तीसरा नेत्र खोला तो चितवत काम भयव जरी छारा रती गई, रती ने प्रार्थना की कि महाराज मेरे पती को जला दिया। भगवान शंकर्ने का अबते रती तव नाथ कर, ओई ही नाम अनंग। बिनु वपु व्यापि ही सव ही पुनि, सुन निज मिलन प्रसंग। अब से तुम्हारा पती अनंग होगा, सब को व्यापिएगा, उसका शरीर नहीं होगा। महाराज मैं तो पत्नी हूँ, तो सुन निज मिलन प्रसंग। अपने मिलन का समाचार सुनो। जब जदवंश कृष्ण अवतारा, होई ही हरन महा महिभारा, कृष्ण तने होई ही पती तोरा। बचन अन्य था, होई ही न मोरा। रति के वरदान की बात कही हिमान्चल राज को हिमान्चल राज प्रसंग। महापुरसों का सुभाव होता है, सासति कर पुनि करही पसाओ। नाथ प्रभुन कर सहज सुभाओ। अब देवताओं में बड़ी हल चल। इन्होंने तो काम को जला दिया, तो क्या विवाह के लिए तैयार होंगे। तो चलो पूछते हैं। देवता आए। देवराज इंद्र आए। ब्रह्मा जी को साथ लेकर आए। एक बड़े बुढ़े साथ रहें तो बात ठीक बनती है। अब सबने प्रसंसा कियो। देवता प्रसंसा करने लगे। संकर भगवान आप कीजे हो। आप जैसा कोई नहीं। आप बड़े महान आप। संकर जी समझ गए। प्रसंसा तो हो चुकी। अब बताओ चाहते क्या। तो कोई बोले नहीं। ब्रह्मा जी से संकेत किया क्या आप ही। तब ब्रह्मा जी ने कहा। सकल सुरन के हिर्दे असल। शंकर परम उच्छा। देवताओं के मन में बड़ा उत्सा है। अपने नेत्र सफल करना चाहते हैं। नेत्र सफल करना चाहते हैं। निजनेन निज देखा चाहिं। नाथ तुम्हार विवाओं। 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 आपने बड़ा अच्छा किया। काम जारी रतिकवं भर दीना। यह यह बड़ा अच्छा किया। लेकिं देवाओं। विवाओं। बोले बाबा बोले उमस्त होगा जैसे ही कहा सो देवताओं को खुसी भी हो और आश्यरी भी हो आपस में कहें कि इन्होंने काम को जला दिया और विवाह के लिए तैया यह बात समझ में नहीं आ रही एक ने कापने को समझने से क्या मतलब अपना काम बन लिया नहीं नहीं सो तो ठीक है लेकिन फिर भी समझना तो चाहिए तो समझा तो नहीं जा सकता मरम्मा जी ने का क्या बात है भी यह काम को जला दिया भी वहा मरम्मा जी ने का कि तुम समझोगी नहीं तुम सब हो देव यह हैं महादेव देवताओं को महादेव की बात कैसे समझ में आ जाए हाँ सो तो ठीक है लेकिन संकर जी ने कहा क्या बात है अब सब चो सिफ़ जी ने कहा बोलो बोलो क्या बात है मुर्मा जी ने कहा कि हाँ हाँ बोलो देवता यह पूछना चाह रहे हैं अपने काम को जला दिया और विवाह के लिए तैयार हूँ संकर जी हसने लगे हसते हुए बोले कि सभी लोग परेशान थे कि काम को जला दिया और विवाह के लिए क्यों तैयार यही प्रशन है नहाँ तो सुनो मैंने काम को तो जला दिया मैं काम की इच्छा से विवाह के लिए नहीं जा रहा मैं तो राम जी की इच्छा से विवाह के लिए जा रहा और इसी लिए विवाह दो तरह को होते हैं विवाह और विआह जिसके बाद वाह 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 बनी रहे सो विवाह और जिसकी बाद वाह नहीं आह होती रहे भी आह तो जब काम की प्रेरणा से भी वाह होगा तो भी आह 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 बनी रहेगी और जब राम की प्रेरणा से भी वाह होगा तो वाह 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 बनी रहेगी तो संकर जी ने का मैं तो राम जी की प्रिणा से विवाह के लिए जा रहा हूँ देवता बड़े प्रसन हुए वे हरसित होकर अपने अपने धाम को गए और हम लोग भी अप्रतिक्षा कर रहे हैं बिनुचल विश्वनाथ पदने हूँ राम भगत कर लचने संकर जी ने काम को जला दिया पर राम जी की इच्छा से विवाह के लिए जा रहे है ये रामा भगत कर लचने हूँ जैसिया राम जै, जैसिया राम जैसिया राम भगवान शंकर स्वयम परिक्षा लेने गए सती जी भी स्वयम परिक्षा लेने गई थी भगवान की तो संकर जी भी परिक्षा लेने गए ब्रह्मचारी के वेश में गुफा के द्वार पर पहुंचे सवेरे सवेरे का समय तो पार्वती जी गुफा के भीतर और उनकी सोलह सक्षियां बाहर इन सूला सक्षियों ने कहा कि बावा कैसे, ब्रमचारी बावा कैसे, बस दर्शन करना चाहता हूँ, महराज क्या दर्शन करोगे, तब पस्या में अस्थी मात्र होए रहो शरीदा, तब तो और अच्छा है, आनंद पूर्वक दर्शन करोगे, ठीक है महराज, लेकिन वे तो सूरिय दर्शन के लिए निकलती है, सूरियास्त के समय निकलती है, तब ही दर्शन कर लेगे, ठीक है, संकर जी रुख गए, सक्या प्रतिक्षा करने के लिए वचन दे चुकी, शाम को निकलेंगी तब दर्शन करना, ब्रमचारी रुके रहे, थोड़ी देर में बोले, ये सरोवर में पुष्प बड़े सुन्दर है, कमल के पुष्प तोड़ने है, हाँ हमारा चतोड़ा कौन बना करता है, ब्रमचारी ने जल में प्रविश किया, एक पुष्प तोड़ा, दूसरे के लिए हाथ बढ़ाया, तीसरे में डूबने लगे, अरे मुझे तेरना नहीं आता मैं तो डूब रहा हूँ, डूब रहा हूँ, कोई बचाओ, कोई बचाओ, तो सक्खिया दोड़ी, नहीं, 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 तुम लोग मेरा इस परश मत करना, मेरा ब्रमचारी नश्ट हो जाएगा, मुझे मर जाने दो, अब तो देवियों ने देखा कि ब्रमचारी प स्री गिरिया की गुफा पर देने लगी पुबका, सरोबर में कमल के पुष्व लेने गया, एक ब्रमचारी डूब रहा है, आप जल्दी चलो, पार्वती जी बाहर निकली, मैंने तुम्हें तहरना सिखाया है, हाम हाम, पर ब्रमचारी कहता है कि नहीं, नहीं, देबाम हाथ की टेक करो मत, अपमान एक ब्रमचारी क, अच्छा मैं जाते हूँ, पार्वती जी गई, बाया हाथ आगे बढ़ाया, संकर जी ने कहा कि डूब जाने तो बाया हाथ आगे मत बढ़ाया, दाया क्यों नहीं बढ़ाते, पार्वती जी ने कहा कि दाया हाथ तो म संकर जी ने का तो जाओ स्वार्थ देखो मुझे मरने तो जाओ अब पार्वती जी ने सोचा कि मैं करूं क्या अंत मैं निश्य किया भगवान शंकर परमार्थ के लिए गंगा जी को सिर्पर रखते हैं परमार्थ के लिए सर्पों को गले का आभूशन बना की रखते हैं और मैं स्वार्थ में इतनी अंधी हो जाओं निश्य कर लिया लो ब्रमचारी हाथ बढ़ाओ दाया हाथ आगे बढ़ाया ब्रमचारी ने हाथ पकड़ लिया बाहर निकाल लाई सक्षियों से कहा चिता बनाओ मैं जलकर भस्म होगे अब सक्षियां बहुत दुखी भस्म ना हो मा अब संकर जी देख रहें सक्षियां आसू बहार रही हैं एक-एक लकड़ी लगा रही हैं चिता बना रही हैं संकर जी ने कहा कि देवी ऐसा कहें को कर रही हो अगले जनम में भी कुछ ऐसी घटना घट गई तब पार्वती जी ने कहा कि फिर उस ब्रमचारी को बचाऊंगी और अपने प्राण दोंगी उससे अगले जनम में वैसा ही करूंगी कब तक जनम कोटी लगे रगर हमारी एक करोड जनम तक मेरा यह निश्य है संकर जी ने कहा ठीक है अब अगनी दान का समय सन्निकट आया आयो समय बिनीत जब अगनी दान को सन्निकट तब ब्रमचारी के भेश में भय भूत भावन प्रकट संकर भगवान प्रकट हो गए पार्वती जी ने देखा चरणों में सिर रख दिया भगवान शिव को देखकर आनंदित हो गई पार्वती जी शिव जी ने मुस्कुरा कर कहा पानी ग्रण तो पानी में हो गया पानी ग्रण तो पानी में हो गया रही भी धी वह भी समय आने पर पूरी हो जाएगे संकर जी ने स्वयम परिक्षा लेकर आस्वस्त किया माता पार्वती जी को और शिव जी अपने इस्थान पर आ गए उसी समय तार का सुर एक बिकट राक्षस उपन्न हुआ उसने ब्रह्मा जी से वर्दान मांगा कि शिव जी बिवाह करें बिवाह के बाद शिव जी के जिस पुत्र का जन्म हो उसके द्वारा मेरी मरत्य हो और भगवान शंकर की क्या दशा जब से सती जी की परिक्षा ले सब्तरिशियों के द्वारा और स्वयम अपने द्वारा भी तब से शिव जी आनंद में रहने लगे भए मगन शिव सुनत सनेहा हरस सब्तरिशी गवने गेहा अब संकर जी पार बाद सती जी का चिंतन करें लेकिन यहाँ एक बहुत सुन्दर बाद है भगवान शिव राम जी का चिंतन करतें अच्छा देखो एक अद्वुत बाद है सुजान शब्दाया है मन थिर करि तब संभ सुजाना लगे करन रगुनायक द्याना और पहले भी जब ते सती जाय तनुत्यागा तब ते शिवमन भयव विरागा जदपी अकाम तदपी भगवाना भगत विरह दुख दुखित सुजाना सुजान तब भी है और सुजान अब भी है तो सुजान का काम क्या है जदास अंजन अंजि द्रग साधक सिद्ध सुजान कौतक देखत शैलबन भूतल भूर निधान सुजान वह है जो सर्वत्र सर्वकाल में परमात्मा का इस्मरन करे वही सुजान है दुख आया तो दुख मिटाने वाले परमात्मा की याद की और अब सुख आया तो सुख देने वाले परमात्मा की याद की दुख मिटाने वाले भी वही हैं और सुख देने वाले भी वही हैं जपही सदा रगुना यक नामा तब और अब लगे करन रगुना एक ध्याना ध्यान किया तो राम जी का ध्यान करने से समाधी लग गई सनकर जी समाध इस्त दो कर बैठ गए अवतार का सुर के जो मन में आए सुकरे पहले तो समाधी खुले फिर बिवाह के लिए तैयारी हो तब विवा हो और जब विवा हो तब पुत्र का जन्म हो जब पुत्र का जन्म हो तब मैं मरूँ उसने ऐसी यूजना बना दखी कि उसका मरन ही नहो तब देवराज इंद्र ने सोचा कि यह तो बहुत उत्पात कर रहा है तब देवराज इंद्र ने सब समाज बुलाया तार का सुर से कैसे बचा जाए सबने सलाय दी पठ वहु काम जाए शिवपाही पठ वहु काम जाए शिवपाही काम को बेजो जो करे छोब संकर मन माही संकर जी समाधिष्ट बैठ रहे हैं उनकी समाधि में जो छोब उत्पन करे इस काम को बेजो देवराज इंद्र ने काम देव से का काम देव ने का हमें कोई काम देव हम तो काम देव हैं कोई काम देवराज इंद्र ने का मित्री से लिए तो बुलाया है समाधी भंग करने किसकी काम देव ने पूछा किसकी समाधी भंग करने देवराज इंद्र ने का भगवान शंकर की भगवान शिव का नाम सुना तो काम गया संकर जी की समाधी हे भगवान संकर जी की समाधी अब बहुत हैरान देवराज इंद्र ने कहा कि मित्र मैं तुम्हें जाते हुए देखना चाहता हूँ काम देवने का ठीक है जाते हुए देख लोगे लोटकर आते हुए नहीं देख पाओगे मैं चला तो जाओंगा लेकिन समझ लो ठीक है काम देव गया अपना प्रभाव भेलाया सारे संसार में संकर जी की समाधी नश्ट करनी थी पर सारे संसार को परिशान कर दिया कोई धेर्य धारन न करे महराज इस काम ने ऐसा उत्पात किया सब के मन मन सिजहरे सब के मन मन सिजने हरर कर लिये अब शीतुसी दास जी ने यह लिख तो दिया अब परिशान कि यह लिख दिया सब के मन मन सिजहरे अब हनुमायन जी महराज अब मैं क्या करू सब के मन मन सिजहरे अब इसको तो मिटाया नहीं जा सकता तो तुलसिदाज जी चुप चाप बैठे हनुमान जी से प्रार्थना करें कि महराज आप आप बताओ तुछी हनुमान जी प्रकट हुए हनुमान जी ने प्रकट होकर का आगे लिख दो जे राखे रगुवीर ते उबरे तेही कालवाँ जिनको राम जी ने रख लिया राम जी ने जिनको बचा लिया वे काम के कुप प्रवाव से बच गए जे राखे रगुवीर ते उबरे तेही कालवाँ जब ऐसी प्रार्थना हुई लता निहारी न वहीं तरू साखा लताएं ब्रक्षों के लिए जुग गएं ब्रक्ष लताओं का इस परश करने लगे संगम करहीं तलाव तलाई यहां सी दसा जड़न कैवर नी को कही सकही सचेतन करनी जे राखे रगुबीर ते उबले ते ही काल महूं काम ने अपना ऐसा प्रभाव फेलाया सरवत्र भगवान ने जिने बचा लिया वो बच गए अब काम ने भगवान शंकर पर प्रहार करना चाहा सिवहीं बिलो की ससंके उमारू अब काम को बड़ा डर लगा लेकिन सोचा जो होगा सो देखा जाएगा काम तो करते ही हैं तरुपल्लव महरहा लुकाई करई विचार करों काम हाई आम के पत्तों की ओट से संकर जी के हिरदय पर चोट की काम ने चाड़े विसम विसिख उरलागे छूटी समाधि संभु तब जागे जागे भयव इश मन चौब जिसे की भयव इश मन जिसे की दीनों लोक कमपा एमान हो गए जिसमें भगवान शंकर ने सौरों पल्लों मदन भिलो का अचा काम ने भी संकर जी पर चोट की पर आम के पत्ते की ऊट से इसका आर्थ यह है काम जब भी चोट करता है किसी ना किसी की ऊट से करता है और काम जिसकी ऊट से चोट करता है वह आम ही होता है कोई खास नहीं होता है आम है लेकिन आम भी खास लगने लगता है किस के कारण? काम के कारण काम के कारण आम भी खास लगने लगता है पर भगवान शंकर और हम लोगों में एक अंतर है हमारी नीद लग जाती है आँख बंद होने लगती है काम का बान लगने से पर संकर जी की आँख खुल गई काम का बान लगा तो आँख खुल गई जो जिसे काम सुला दे उसका नाम जीव है और जिसको काम जगा दे उसका नाम शिव है संकर जी ने चारों तरफ देखा एक मेरे मन में छोब और जब चारों तरफ देखा तो सौरह पल्लव मदन भी लोगा काम को देख लिया भयो को बड़ा क्रोध आया अजग क्रोध आया तो कमपे उत्रई लोका तब सिव तीशर नयन उगारा भगवान शंकर ने तीशरा नेत्र खोल दिया और तीशरा नेत्र खोला तो चितवत काम भयव जरी छारा देखते ही काम जलकर टुकडे टुकडे हो गया किर गया नीचे रती गई रती ने प्रार्थ ना की कि महाराज मेरे पती को जला दिया भगवान शंकर ने का अबते रती तव नाथ कर ओई ही नाम अनंग अब से तुम्हारा पती अनंग होगा सब को व्यापेगा उसका शरीर नहीं होगा महाराज मैं तो पत्नी हूँ तो सुन निज मिलन प्रसंग अपने मिलन का समाचार सुनो जब जदवंश क्रिष्ण अवतारा होई ही हरन महा महिभारा क्रिष्ण तने होई ही पती तोरा बच्चन अन्य था होई न मोरा रती के बरदान की बात कही हिमान्चल राज को हिमान्चल राज प्रसंग हुए महा पुरसं का सुभाव होता है सासति कर पुनि करही पसाओ नाथ प्रभुन कर सहज सुभाव अब देवताओं में बड़ी हर चल इन्होंने तो काम को जला दिया तो क्या विवाह के लिए तैयार होंगे तो चलो पूछते हैं देवताओं देवराजी इंद्र आए ब्रह्माजी को साथ लेकर आए एक बड़े बुढ़े साथ रहें तो बात ठीक बनती है अब सबने प्रसंसा की देवताओं प्रसंसा करने लगे संकर भगवान आप कीजे हो आप जैसा कोई नहीं आप बड़े महान आप संकर जी समझ गए प्रसंसा तो हो चुकी अब बताओ चाहते क्या तो कोई बोले नहीं ब्रह्माजी से संकेत किया क्या आप ही तब ब्रह्माजी ने कहा सकल सुरन के हिर्दे असल शंकर परम उच्छाव देवताओं के मन में बड़ा उत्सा है अपने नेत्र सफल करना चाहते नेत्र सफल निजनेन निज देखा चाहिए नाथ तुम्हार विवाओं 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 देखिए भरी लोचन सोई कचच करऊ मदन मदमोचन आपने बड़ा अच्छा किया काम जारी रतिकों बर दीना ये ये बड़ा अच्छा किया लेकिन देवाओं देव बिवाह बोले बाबा बोले एव मस्त होगा जैसे ही कहा सो देवताओं को खुसी भी हो और आश्यरी भी हो आपस में कहें कि इन्हों ने काम को जला दिया और बिवाह के लिए था यार यह बात समझ में नहीं आ रही एक ने का अपने को समझने से क्या मतलब अपना काम बन लिया नहीं नहीं सो तो ठीक है लेकिन फिर भी समझना तो चाहिए तो समझा तो नहीं जा सकता ब्रह्मा जी ने का क्या बात है भी है काम को जला दिया भी वाह ब्रह्मा जी ने का कि तुम समझोगी नहीं तुम सब हो देव यह है महादेव देवताओं को महादेव की बात कैसे समझ में आ जाए हाँ सो तो ठीक है लेकिन संकर जी ने कहा क्या बात है अब सब चो सिफ़ जी ने कहा बोलो बोलो क्या बात है मुर्मा जी ने कहा कि हाँ हाँ बोलो देवता यह पूछना चाह रहे हैं अपने काम को जला दिया और विवाह के लिए तैयार संकर जी हसने लगे हसते हुए बोले कि सभी लोग परेशान थे कि काम को जला दिया और विवाह के लिए क्यों तैयार यही प्रशन है नहाँ तो सुनो मैंने काम को तु जला दिया मैं काम की इच्छा से विवाह के लिए नहीं जा रहा मैं तो राम जी की इच्छा से विवाह के लिए जा रहा और इसी लिए विवाह दो तरह को होते हैं विवाह और विआह जिसके बाद वाह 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 बनी रहे सो विवाह और जिसकी बाद वाह नहीं आह होती रहे भी आह तो जब काम की प्रेरणा से भी वाह होगा तो भी आह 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 बनी रहेगी और जब राम की प्रेरणा से भी वाह होगा तो वाह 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 बनी रहेगी तो संकर जी ने कहा मैं तो राम जी की प्रिणा से विवाह के लिए जा रहा हूँ देवता बड़े प्रसन हुए वे हरसित होकर अपने अपने धाम को गए और हम लोग भी अप्रतिक्षा कर रहे हैं बिनुचल विश्वनाथ पदने हूँ राम भगत कर लचने संकर जी ने काम को जला दिया पर राम जी की इच्छा से विवाह के लिए जा रहे हैं ये राम भगत कर लचने हूँ जैसी आराम जै जैसी आराम जैसी आराम जै जैसी आराम